दिल जीत लिया इस वीडियो ने।
जी बिल्कुल।
और इससे पता चलता है कि लोग जो है वो इंसानियत के लिए कैसे खड़े थे।
बिल्कुल।
वो कहते हैं ना, वो कहावत भी बनी है, डूबते डूबने वाले को तिनके का सहारा ही काफ़ी होता है।
जी।
लेकिन यहाँ तो भाई इंडिया ने पूरा हाथ दे दिया, तिनके की जगह ना पूरा हाथ ही बढ़ा।
ऐसी बात है।
स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों एक बार फिर आलोक सर का वीडियो है जिस पे हम mix reaction देखने वाले हैं आज। तो इस वीडियो में आलोक सर जो टर्की की एम्बेसी है इंडिया में, उन्होंने जो कहा है उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो टर्की एम्बेसी ने ये कहा है कि Indian stop sending more materials, we have enough, कि हमारे पास इतने सारे रिलीफ मटेरियल आ गए हैं कि हमारे पास अभी रखने के लिए जगह नहीं है, तो सामान भेजना बंद कर दिए, ऐसा कुछ है। तो देखते हैं आज का mix reaction.
नमस्कार दोस्तों, डिफेंस डिटेक्टिव के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
तो आज जो कुछ भी मैं आपको बताने वाला हूं, जो कुछ भी मैं दिखाने जा रहा हूं, उसे देखकर आपका सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा।
हम्म।
क्यों दुनिया भर में इंडिया और इंडियंस को बड़ा पसंद किया जाता है, इसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल मैं आपको दिखाने वाला हूं।
हम्म,
एग्जाम्पल क्या, मैं इसका बहुत बड़ा सबूत देने वाला हूं।
क्या बात है,
और ये सबूत जो है वो टर्की की एम्बेसी से आया है। मैं सबसे पहले बिना कुछ कहे आपको वो तस्वीरें दिखाना चाहता हूं जिसको देखने के बाद आपको फील होगा कि क्यों हमें इंडियंस होने पर गर्व है, क्यों हमें इंडियंस होने पर प्राउड फील करना है।
बिल्कुल।
क्योंकि हमने दिखाया है कि चाहे दुश्मनी क्यों ना हो, हम अपने काम की बदौलत, हम अपने व्यवहार की बदौलत ऐसा काम कर जाएंगे, ऐसी दरियादिली दिखा जाएंगे कि दुश्मन भी आपकी तारीफ करने पर मजबूर हो जाएगा।
हाँ, जब जब ज़रूरत पड़ेगी तब हम खड़े होंगे।
इंडिया ने और इंडिया के लोगों ने टर्की के लोगों के लिए इतना कुछ कर दिया है कि आने वाली सदियां भी इस मदद को, इस व्यवहार को, इस बिहेवियर को उनके प्रति जो इंडिया और इंडियंस ने दिखाया है वो भूल नहीं पाएंगे।
हम्म,
अब जरा इन तस्वीरों को देखिए।
बिल्कुल नहीं, मदद ही इतनी ज़्यादा की है,
ये जो सफेद बोरे रखे हुए आपको नजर आ रहे हैं, जो टेप से चिपकाए गए हैं, आप इनकी संख्या देखिए। आप देखते चलिए कितनी बड़ी संख्या में मौजूद हैं।
बहुत सारे हैं।
इनमें इतना सारा सामान भरा है जो टर्की पहुंचाया जाना है, और ये लाइन बहुत लंबी है, सामान बहुत ज्यादा है।
क्या बात है,
मैं आपको बताऊं, ये तस्वीरें हैं दिल्ली में मौजूद टर्की की एम्बेसी की, और ये जो कुछ भी आपको सामान दिख रहा है, आप देख रहे हैं ना, ह्यूज अमाउंट ऑफ थिंग्स, ये सारा सामान देखिए, ये आपको कंबल दिख रहे होंगे, शायद ये कंबल ही हैं, कुछ जूते हैं।
वो लिख भी रहा है ऊपर कुछ। वाह, हम्म, बहुत लंबी लाइन है।
ये सारा सामान इंडिया के लोगों ने टर्की की एम्बेसी में पहुंचाया है।
जो जरूरत है अभी।
ये सरकार ने नहीं पहुंचाया है, ये इंडिया के लोगों ने दिया है, ये इंडिया के लोगों ने टर्की को भेजा है।
क्या बात है, हमारे लोगों ने पहुंचा
ये सारा सामान यहां से जा रहा है टर्की। जो टर्की में भूकंप से पीड़ित लोग हैं, जो बेघर हो गए हैं, जिनको जरूरत है इन चीजों की, वो ये सारी चीजें यूज करेंगे।
उनकी मदद। हम्म,
ये तो हो गई एक तस्वीर। मैं अब आपको एक और तस्वीर दिखाना चाहता हूं।
बहुत ही अच्छी बात है।
सिर्फ इतना ही नहीं है, टर्की की एम्बेसी का कोई ऐसा कोना नहीं है जहां पर सामान न इंडियंस ने दिया हो। और मैं आपको बता रहा हूं, ये सिर्फ दिल्ली और एनसीआर की जनता ने पहुंचाया। हो सकता है बाकी जगहों से भी लोगों ने भेजा हो, मुझे इस बारे में ज्यादा आइडिया नहीं है, लेकिन जिस बड़े पैमाने पर सामान पहुंचाया गया है, जिस बड़े पैमाने पर इंडियन के इंडियंस ने दरिया दिली दिखाई है, ये जानते हुए भी कि टर्की हमारा साथ नहीं देता, टर्की हमारा कश्मीर के इशू पर पाकिस्तान का हमारे दुश्मन देश का साथ देता है, उसके बावजूद भी इंडियंस की दरिया दिली देखने लायक है।
क्या बात है। हाँ, भेजा ही होगा। हाँ। जब
अब एक दूसरा वीडियो मैं आपको दिखाता हूं, ये वीडियो देखिए और उसमें सामान को देखिए और तब आपको समझ में आएगा कि क्यों आज टर्की के लोग इंडियंस को थैंक यू बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं गॉड ब्लेस यू इंडिया।
फिर भी हम लोग मदद कर रहे हैं इतनी ज़्यादा, और हमारे लोग भी कर रहे हैं, सिर्फ गवर्नमेंट नहीं। काम ही ऐसा किया है हमने।
देखिए ये तस्वीर, ये देखिए, ये कार्टन सैकड़ों हजारों की तादाद में कार्टन्स भरे पड़े हैं।
हाँ भाई,
आप देख रहे हैं ये सामान देखिए आप दोनों तरफ, ये टर्की की एम्बेसी के भीतर की तस्वीरें हैं।
लंबी लाइन ये भी है।
और ये देखिए आप सामान, कंबल नजर आ रहे हैं, इनमें और भी सामान भरे पड़े हैं, टेंट्स इसमें भरे पड़े हैं, इसमें खाने का सामान है, इसमें जूते हैं, इसमें कपड़े हैं।
क्या बात है। हम्म, कितना सामान है ये। ये ब्लैंकेट्स है।
ऐसी कोई चीज नहीं है जो टर्की की टर्की के एम्बेसडर की तरफ से जो लिस्ट जारी की गई थी 15, 18, 20 चीजों की, वो उस लिस्ट के मुताबिक लोगों ने जी भर कर दान दिया है।
राइट साइड पे कितने सारे ब्लैंकेट्स भी है। हाँ, जो उन लोगों को अभी ज़रूरत होगी।
आप देख रहे हैं ये सामान।
क्या <laughs> कितना सारा सामान है।
मैं खासकर पाकिस्तान के लोगों को ये तस्वीरें दिखाने के लिए लेकर आया हूं कि देखिए इंडियंस का दिल कितना बड़ा है। इंडियंस जब मदद करने पर आते हैं तो वो भूल जाते हैं कि वो दुश्मन की मदद कर रहे हैं, लेकिन तब भी वो इंसानियत की मदद कर रहे हैं।
हम्म
और इंसानियत की मदद के लिए टर्की के लोगों को जो ये सामान भेजा जा रहा है, टर्की के एम्बेसडर ने ये दोनों वीडियो पोस्ट किए हैं।
हम्म, बिल्कुल।
और पता है इस वीडियो पर उन्होंने लिखा क्या है? इस वीडियो को पोस्ट करके जो उन्होंने लिखा है वो हर किसी हिंदुस्तानी को सुनना चाहिए और पाकिस्तानियों को तो जानबूझकर सुनना चाहिए, ध्यान लगाकर सुनना चाहिए कि क्या लिखा उन्होंने। वो लिखते हैं, like the government of India, the big hearted Indian people have also joined hands to help those in need in the earthquake region.
hmm हाँ,
इसका मतलब यह है कि भारत की सरकार की तरह बड़े दिल वाले दरिया दिल भारतीयों ने हाथ मिलाए हैं टर्की में आए भूकंप से प्रभावित पीड़ितों की मदद के लिए।
मदद करने के लिए।
We truly appreciate all of you for your valuable help. हम दिल से आपको बहुत अप्रिशिएट करते हैं कि आप लोगों ने इतने बड़े पैमाने पर हेल्प भेजी है। और इसके पहले मैं बता दूं कि इसके पहले हेल्प जा चुकी है, ये अभी कई खेप में जा चुकी है और कई खेप अभी आने वाली है। आप समझिए ये कितनी बड़ी बात है।
सिर्फ ये गवर्नमेंट ने नहीं, हमारे यहाँ के लोगों ने भी पर्सनली हेल्प की है, तो अच्छी बात है।
इसके अलावा अभी कल उन्होंने दिखाया कि भारत के लोग क्यों इतने दरियादिल हैं, क्यों। अब देखिए उनका एक और ट्वीट है, एक तस्वीर छपी है। और ये, ये मैं आपको बताऊं कि ये जो, अ, टर्की की न्यूज़ एजेंसी है एनादोलू, वहां पर इस खबर को छापा गया है टर्की की न्यूज़ वेबसाइट पर।
स्कूल के बच्चे लग रहे हैं। हम्म।
और उस खबर में लिखा है, stay strong, Indian school children extended solidarity to Turkey after devastating earthquake.
क्या बात है, बस
Over 5,000 students write messages on 72 meter long card to convey solidarity, condolences to affected people.
क्या बात, पाँच हजार स्टूडेंट्स ने मैसेज भेजा।
अब पूरी खबर मैं आपको पढ़ के नहीं बता रहा हूं, लेकिन ये टर्की की सबसे बड़ी मीडिया एजेंसी ने यह खबर दी है, जिसमें भारत के 5000 से ज्यादा बच्चों ने 72 मीटर लॉन्ग कार्ड पर अपना मैसेज कन्वे किया है टर्की के लोगों के लिए कि दुख की इस घड़ी में पूरा इंडिया आपके साथ है, इंडिया के बच्चे आपके साथ हैं।
क्या बात है, हम आपके साथ हैं।
उन्होंने उस पर अपने समर्थन को जताया है, उनके साथ खड़े होने का दावा किया है और दुनिया देख रही है। आप सोचिए, टर्की की इतनी बड़ी एजेंसी है अनाडोलू एजेंसी, आपने कभी सोचा था कि उस पर पॉजिटिव खबर आएगी इंडिया को लेकर कि जब टर्की को सबसे ज्यादा मदद की जरूरत थी तो इंडिया और इंडिया के लोग उनके साथ खड़े हुए।
हाँ हाँ, हम इंडिया को लेकर कभी नहीं।
ये बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल।
इसी खबर को उन्होंने ट्वीट किया है, उसका लिंक दिया है उन्होंने, जो एम्बेसडर हैं फिरत सोनेल साहब, और लिखा है उन्होंने वही बात कि स्टे स्ट्रांग इंडियन स्कूल, वही उसका जो, अ, टाइटल था वही उन्होंने दिया है।
इसका हैशटैग भी देखिए, वसुधैव कुटुंबकम। क्या बात है,
और इन्होंने शुक्रिया जताया है कि भाई भारत के लोग, भारत के बच्चे, हर भारतवासी किस तरह उनके साथ खड़ा है। तो सोचिए, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, ये बिल्कुल छोटी बात नहीं है।
उनके साथ है।
और बात सिर्फ इतनी नहीं है, भारतीयों का दिल कितना बड़ा है इसका एक और एग्जाम्पल देता हूं।
हम्म,
जो टर्की की एम्बेसी है उसने अभी दो दिन पहले एक पोस्ट डाला।
दिखाइए।
उस पोस्ट में जो लिखा है ना, वो आपको बताएगा कि भारतीयों के दिल इतने बड़े क्यों हैं। देखिए, ये है वो पोस्ट, अ, जिसमें उन्होंने, अ, ऑफिशियल एक, अ, डॉक्यूमेंट डाला है। इस डॉक्यूमेंट में क्या लिखा है मैं आपको बताता हूं। इसमें लिखा है, डियर दोस्त पीपल ऑफ इंडिया, मतलब भारत के जो लोग हैं वो दोस्त हैं हमारे।
हम्म,
We are thankful for your helping hand, solidarity and donations.
हाँ,
हम इस बात के बहुत शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें हेल्पिंग हैंड दिया, हमारे साथ खड़े रहे और डोनेशंस भेजे हैं। Currently the most urgent priority is winter tents, यानी कि अभी जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हमें वो सर्दियों में काम आने वाले टेंट्स हैं।
पहले दिन से हम तो मदद के लिए खड़े हैं।
और देखिए नीचे क्या लिखते हैं कि as our storage capacity is full, please contact with, एक ईमेल है जो, अ, टर्किश एम्बेसी का है नीचे, before donating any in kind goods to the embassy of for coordination.
रखने के लिए जगह कम पड़ रही है,
आप समझिए कि जितनी भी इनके एम्बेसी में स्टोरेज फैसिलिटी थी, कैपेसिटी थी, वो सारी की सारी फुल हो गई है, भर गई है, ओवरलोड है।
सब फुल हो गई,
इंडियंस ने इतना सामान डोनेट कर दिया है टर्की के लोगों के लिए कि वो सब कुछ फुल हो चुका है।
इतना सामान भेज दिया हमने।
इसलिए ये गुजारिश कर रहे हैं कि भाई कुछ भी डोनेशन देने से पहले कृपया यहाँ पर जाकर इस ईमेल आईडी पर आप कांटेक्ट करिए कि आप ये सामान देने वाले हैं, क्योंकि अब रखने की जगह नहीं बची है हमारे।
ये सब पाकिस्तान के रिएक्शन देखिए।
और तस्वीरों में हमने आपको दिखाया ही। और इन्होंने कहा है कि please kindly note that any in kind donations brought to embassy without coordination can't be received due to storage capacity.
हम्म। हाँ, तालियां बजाओ आप लोग।
कि मतलब इंडियंस ने इतना बड़ा दिल खोल दिया है, सामानों से भर दिया है कि भाई हमारे पास जगह ही नहीं बची है सामान भरने की। और इस वजह से क्या हो रहा है कि प्लीज आप, अ, कोऑर्डिनेट करके ही सामान लेकर आइए।
रखेंगे कहाँ, इतना सामान भेज दिया है, क्या बात है।
तो इससे आपको अंदाजा लग गया होगा कि इंडिया क्या है और इंडियंस कौन हैं। और, अ, मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि जब, अ, भूकंप आया तो सबसे पहले रिस्पोंडेंट्स में इंडिया शामिल था।
जी हाँ, कुक्कू एफएम आओ भूकंप के
और जब इंडिया की सरकार ने अपने लोग भेजे, मेडिकल टीमें भेजी, लोग वहां पर, अ, उनकी तारीफ कर रहे हैं, हजारों लोगों को वहां पे ट्रीटमेंट दी जा चुकी है, जो इंडियन आर्मी की तरफ से फील्ड हॉस्पिटल बनाया गया वहां पे।
यो कुछ ही घंटों में पहुंच गए थे ना।
और लोगों के दिलों में भारतीय जवानों, भारत के लोगों, भारत की सरकार के प्रति प्यार दिख रहा है।
हम्म,
और उसी का नतीजा है कि आज इन तस्वीरों को जब दुनिया देखेगी, जब आप लोग इसे शेयर करेंगे, इसे हर भारतीय के पास पहुंचाएंगे, तो उनका सीना गर्व से चौड़ा होगा कि ये है हमारी भारतीयता, ये है हिंदुस्तान, ये है हमारा सनातन धर्म।
बिल्कुल हो जाएगा।
इतना।
देखिए, अच्छी बात ये थी कि जब डोनेशन के बाद किसी ने कंसोलिडेट किया है और सभी सिमिलर चीज़ों को इकट्ठे करके पूरा पैकेज करके दिया।
हाँ, कुछ किया होगा इस टाइप से कि ये सारे कंबल हैं इसमें, ताकि जब किसी को देना हो तो उन्हें पता हो कि ये कंबल की चीजें हैं, ये ये हैं।
राइट, वेरी नाइस। मतलब उन्होंने सारे आर्टिकल्स को एक जगह ज्वाइन किया, बैग्स में डाला, सील किया कि जिससे वो लोग आराम से ऐसे ही ट्रांसफ़र कर दें।
कर किया, उसके बाद उनको पैक किया। वो हो सकता है वो भी कोई वॉलंटियर्स ही आके उनको हेल्प कर रहे होंगे।
हाँ, कोई हेल्प कर।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। क्या बात है कि हमारे यहाँ के लोगों ने जो प्यार दिखाया है और जो मदद की है वो बहुत ही काबिल तारीफ़ है। यही हमारा धर्म, सनातन धर्म यही तो सिखाता है कि ज़रूरतमंदों की मदद करनी चाहिए, चाहे वो दुश्मन क्यों ना हो। जब बात, अ, किसी की जान पे आ जाए तो हम कभी भी ये नहीं सोचते कि वो हमारा दुश्मन है या दोस्त है। तो बहुत ही अच्छी बात है। और ये देखिए हमारी गवर्नमेंट ने तो हेल्प की ही की, वो तो कुछ ही घंटों में वहाँ पे पहुँच गए थे अपनी, अ, रेस्क्यू टीम लेके, और जो डॉक्टर्स और जो ज़रूरियात की चीज़ें थी उसको लेके पहुँच गई थी। लेकिन हमारे यहाँ के लोगों को भी दिल इतने बड़े हैं और जब इंसानियत की बात आती है तो हमेशा आगे बढ़ के मदद करते हैं। और इस बार टर्की के साथ भी यही किया कि शायद अगर ऐसे सोचा जाए तो वो हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़े रहते हैं, तो एक तरह के साथ, एक तरीके से वो हमारा दुश्मन मुल्क ही हुआ, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ के लोगों ने इतनी सारी मदद भेजी कि एम्बेसी को ट्वीट करना पड़ा कि अब हमें <laughs> सामान मत भेजिए क्योंकि हमारे पास वो स्टोर करने के लिए जगह ही नहीं है। जो हमारे स्टोरेज है वो फुल कैपेसिटी में है, तो अगर आप सामान भेजना भी चाहते हैं तो पहले हमें कांटेक्ट कीजिए, बताइए, फिर, अ, वो सामान भेजिए ताकि वो इंतज़ाम कर सके उस, अ, सामान को स्टोर कहाँ करना है और कहाँ पे रखेंगे। तो हमारे लोगों ने इतने सारे डोनेशन दे दिए कि उन लोगों को कहना पड़ा कि अब सामान मत भेजिए, हमारे पास अभी के लिए बहुत सामान है और वो इनफ है अभी के हाल में। और देखिए कि वेस्टर्न कंट्रीज इतना ज़्यादा बढ़ चढ़ के वहाँ पे मदद नहीं कर रही, तो यूनाइटेड नेशन के जो देश है उनको भी अब पता चलेगा कि अगर हिंदुस्तान अपने दुश्मन देश के लिए इतनी ज़्यादा मदद कर सकता है, अगर हम आ, उनके दोस्त के साथ कुछ ऐसा होता है तो वो कैसी मदद करेंगे। और ये क्वेश्चन खड़ा करता है यूनाइटेड नेशन पे कि जिस देश जिस देश ने अपने दुश्मन मुल्क को इतनी ज़्यादा मदद की, तो अगर वो यूनाइटेड नेशन के परमानेंट मेंबर बन जाते हैं तो दुनिया में जहाँ पर भी ऐसी कुछ घटनाएं होगी तो वो इंडिया लीड करेगा और और भी देशों को मोटिवेट करेगा कि वहाँ जाके लोगों की मदद करे। तो ये यूनाइटेड नेशन पे एक सवाल खड़ा करता है कि जिस देश ने इतनी सारी देशों की मदद की है, जब जब ऐसा कुछ हुआ है तो वेस्ट ऐसे देश को अगर परमानेंट सीट नहीं मिलती है तो ये तो यूनाइटेड नेशन की एक मजाक जैसा बन जाता है कि इंडिया को परमानेंट सीट नहीं मिलती। तो आपके क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।